जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। आज की डेट में आपको बताने वाले हैं कैसे आप अपने मोबाइल फोन से ITI ka marksheet और certificate download कर पाएंगे। लेकिन उससे पहले आप ध्यान रखिएगा, यदि आपका ITI का रिजल्ट आ चुका है और यदि आपने ITI का रिजल्ट एक्सेप्ट कर लिया है तो 48 घंटे के बाद वहां से जो है जनरेट होता है, तब आपका ITI ka marksheet और certificate वेबसाइट पर दिखाया जाता है। लेकिन यदि आपने एक्सेप्ट नहीं किया है तो सबसे पहले आप एक्सेप्ट कर लीजिएगा। एक छात्र ने मुझे यहाँ पर व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क किया, उसका मैंने यहाँ पर एक्सेप्ट किया और आज की डेट में मैं उनका यहाँ पर लाइव प्रूफ ITI ka marksheet और certificate download करके बताने वाला हूँ। तो जो भी छात्र डाउनलोड करना चाहते हैं वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और यदि आप ITI के छात्र हैं तो इस वीडियो पर एक लाइक कीजिएगा और वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसे दबाइएगा जरूर। तो सबसे पहले आपको जाना है गूगल पे और यहाँ पर गूगल पे साथियों जाना है और NCVT MIS लिख के आपको सर्च कर देना है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके बाद आपको करना क्या है, सबसे ऊपर वाला जो ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है NCVT MIS, simply आपको इसी ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और जैसे आप क्लिक करेंगे साथियों, ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा क्योंकि जो वेबसाइट है काफी स्लो चल रही है जब से ITI का रिजल्ट आया है तब से, क्योंकि बहुत सारे छात्र अभी रिजल्ट देखे नहीं है और कुछ छात्र रिजल्ट देखने के बाद डायरेक्ट ITI ka marksheet download करना चाहते हैं, इसलिए जो इसकी वेबसाइट थोड़ी स्लो चल रही है। अब आपको यहाँ पर वेबसाइट ओपन होते हुए नजर आएगी और यहाँ पर आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर आपको जो ऑप्शन देखने को मिल जाता है होम का, ITI का और यहाँ पर ट्रेनिंग का, तो सिंपली आपको ट्रेनिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और जैसे ही साथियों आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर आप आएंगे तो एक आपको नीचे ट्रेनी प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। देखिए मैंने यहाँ पर इंडिकेट कर दिया है। अब इस जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज कुछ इस प्रकार ओपन होगा, जैसे कि आप स्क्रीन पर देखिए। अब यहीं पर आपको समझना है, यदि आप इस पर यहाँ पर समझ जाते हैं तो आप आसानी से, बिल्कुल बिल्कुल आसानी से आप इसका ओपन कर पाएंगे अपना प्रोफाइल और वहां से आप ITI ka marksheet मात्र एक क्लिक करके डाउनलोड कर पाएंगे। तो आपको करना है कि रजिस्ट्रेशन नंबर, तो रजिस्ट्रेशन नंबर साथियों जो आर से शुरू होता है वो वाला आपको फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर अपने पिताजी का नाम लिखना है, ध्यान रखिएगा बिल्कुल कोई भी अच्छा मिस्टेक नहीं होना चाहिए। दूसरी चीज यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ, बहुत सारे छात्र डेट ऑफ बर्थ में ही कंफ्यूज हो जाते हैं। देखिए जैसे आप यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ पे क्लिक करेंगे तो एक जो है यहाँ पर आपको यहाँ पर कैलेंडर टाइप का ओपन होता हुआ नजर आएगा। देखिए यहाँ पर मैंने मोबाइल यहाँ पर रोटेट नहीं किया है इसलिए यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन आप यहाँ पर ध्यान से देखिए यहाँ पर एक कैलेंडर टाइप का दिख रहा है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर ईयर सेलेक्ट करना है, उसके बाद मंथ सेलेक्ट करना है, उसके बाद डे सेलेक्ट करना है। इस तरह आप ध्यान रखिएगा, नहीं तो आपका यहाँ पर दिक्कत हो जाएगा। और मैंने यहाँ पर मोबाइल यहाँ पर रोटेट कर रखा है इसलिए यहाँ पर आधा कट जा रहा है, लेकिन आप सीधा करके मोबाइल को आप करेंगे तो बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर फिल करने के बाद यहाँ पर जो आपको इंटर इमेज टेक्स्ट दिख रहा है, जो यहाँ पर ई के बी नाइन पी जो कि आपका अलग होगा, जो भी डाउनलोड करेगा उसका अलग होगा। अब उसको क्या करना है, यहाँ पर जो ऑप्शन दिख रहा है एक बॉक्स का, इसी में आपको बिल्कुल सही तरीके से फिल कर देना है। और यदि ज़्यादा यहाँ पर आपको हार्ड लग रहा है तो यहाँ पर रिफ्रेश का ऑप्शन है, आप इसको दोबारा यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर एक रिमेंबर मी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, सिंपली आपको इस पे टिक कर देना है और यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं फिल करके और आगे का स्टेप बताता हूँ आपको आगे क्या करना पड़ेगा। तो सही तरीके से जैसे आप फिल करके सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका प्रोफाइल ओपन हो जाएगा, जहां पर my profile के आगे आपका नाम लिखा होगा। मैं कुछ यहां पर चीजें हिडन कर दिया हूं तो इसको आप बिल्कुल ध्यान ना दीजिएगा। इसके बाद आप नीचे आ जाइए स्क्रॉल करते हुए, बिल्कुल आप यहाँ पर नीचे आ जाइए साथियों, और यहाँ पर आप जैसे ही नीचे आएंगे यहाँ पर देखिए आपको जो यहाँ पर फर्स्ट ईयर और यहाँ पर सेकेंड ईयर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर, तो यहाँ पर जो छात्र यहाँ पर फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर कंप्लीट कर चुके हैं उनका यहाँ पर जनरेट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना है और जैसे ही साथियों आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर जो है आपको marksheet और certificate download करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। देखिए यदि आप यहाँ पर certificate download करना चाहते हैं तो प्रिंट certificate वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यदि आप यहाँ पर marksheet download करना चाहते हैं तो marksheet वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे ये पीडीएफ के रूप में ये डाउनलोड हो जाएगा।